नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि RTD क्या होती है और RTD को हम किस प्रकार से चेक करेंगे। दोस्तों, RTD पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। दोस्तों, उस वीडियो में मैंने एक छोटा सा मिस्टेक कर दिया था, उसी मिस्टेक को सुधारने के लिए मैं दोबारा इस वीडियो को बना रहा हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि मेरी तरफ से कोई भी गलत इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचे। दोस्तों, मेरा जो पिछला वीडियो RTD पे था, यदि आपने उस वीडियो को देख लिया तो भी आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद में यदि आपको समझ में आ जाए कि पिछले वीडियो में मैंने क्या मिस्टेक किया था, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे एक बार बता दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि RTD क्या होती है और ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों देखिए, जो हमारा RTD होता है इसका फुल फॉर्म होता है Resistance Temperature Detector. जैसे कि इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि ये जो हमारा RTD होता है ये एक प्रकार का डिटेक्टर है, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये एक प्रकार का सेंसर है। अब ये जो हमारा सेंसर है ये क्या करता है, temperature को डिटेक्ट करता है, यानी कि जो भी सरफेस है, यानी कि हम जहां भी इस RTD को रखेंगे ये क्या करेगा, वहां का temperature को सेंस करेगा और हमें बताएगा कि कितना temperature वहां पर है। अब ये जो हमारा RTD है कैसे काम करता है समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा RTD है, ये जो RTD है इसका जो ये रोड होता है, इसको यदि हीट मिलता है तो ये क्या करता है, इसका जो इंटरनल resistance है वो चेंज होगा और इस resistance के द्वारा हम पता कर लेते हैं कि जो हमारा temperature है वो कितना है। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा RTD होता है ये बहुत सारे टाइप के आते हैं, जैसे कि PT100, PT1000, ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा pt100 का उपयोग किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे जो pt100 लिखा है इसका एक मतलब होता है, जिसका मतलब ये है कि यदि हमारा जो RTD है इसका temperature zero degrees Celsius है, यानी कि हम इस RTD को ऐसे जगह पर रखे हैं जहां पे temperature zero degrees Celsius है, तो वहां पे जो इसका इंटरनल resistance होगा वो आपको 100 Ω मिलेगा, यानी कि zero degrees Celsius पे इस RTD का resistance 100 Ω होता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों मान लीजिए कि आपके पास में एक RTD है और इस RTD को आपको क्या करना है, एक हीटर के साथ कनेक्ट करना है, यानी कि हमें पता करना है कि ये जो हीटर है इसका temperature कितना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा RTD है इसको हम इस हीटर के सामने रख देंगे, जिससे क्या होगा, ये जो हमारा RTD का सेंसर है यानी कि ये रोड है ये गर्म होने लगेगा, जिसके कारण से इसका जो resistance है वो चेंज होता है। अब यहाँ पे जो resistance है उसको temperature में कन्वर्ट करने का काम एक टेम्परेचर कंट्रोलर करता है। ये हमारा टेम्परेचर कंट्रोल होता है। दोस्तों इस वीडियो में मैं केवल आपको RTD के बारे में बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस टीसी यानी कि टेम्परेचर कंट्रोलर के कनेक्शन और इसका working के बारे में बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमें क्या करना होता है कि इस RTD को हीटर के सामने रखना है और ये जो हमारा RTD है इसका जो वायर है इस टेम्परेचर कंट्रोलर के साथ कनेक्ट करना होता है। अब चलिए दोस्तों, अब हम सीख लेते हैं कि किस प्रकार से हम RTD को चेक करेंगे। तो दोस्तों देखिए, यदि आपको RTD को चेक करना है तो यहाँ पे आपको मल्टीमीटर का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये जो हमारा मल्टीमीटर होता है इसका जो प्रोब है उसको हम क्या करेंगे, RTD के वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, कुछ इस प्रकार से हम कनेक्शन कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में हमारा जो मल्टीमीटर है इसका जो नॉब होता है इसको रोटेट करके resistance पोजीशन पे सेलेक्ट कर देंगे। अब मान लीजिए कि आपका जो RTD है वो zero degrees Celsius वाले temperature में, यानी कि ऐसी जगह पे रखा गया है जहां पे temperature zero degrees Celsius है, तो वहां पे आपका जो मल्टीमीटर है वो 100 Ω दिखाएगा। यहाँ पे 100 Ω केवल आपके pt100 वाले सेंसर के कंडीशन में दिखाएगा, ठीक है दोस्तों। यदि आपका सेंसर दूसरे टाइप का है तो वहां पे resistance का वैल्यू अलग भी हो सकता है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो हमारा RTD है इसको यहाँ से ले जाके दूसरी जगह पर रख देते हैं, यानी कि ऐसे नॉर्मल temperature पर रख देते हैं। यहाँ पे temperature 30 से 35 डिग्री सेल्सियस के बराबर है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको रूम temperature पर रखते हैं, यानी कि 30 से 35 डिग्री सेल्सियस वाले जगह पर रखते हैं, तो वहां पे RTD का resistance 110 Ω हो जाता है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे हमें मैनुअली चेक करना है, तो मैनुअली चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा RTD है इसको गर्म करते हैं। अब गर्म करने के लिए यहाँ पे कुछ भी आप उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि कैंडल हो गया, लाइट हो गया या फिर ब्लोअर हो गया, ठीक है दोस्तों। आपको यहाँ पे केवल इस RTD के रोड को गर्म करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कैंडल का उपयोग कर लेते हैं और इस RTD को हीट करना स्टार्ट करते हैं। अब जैसे जैसे हम RTD को हीट करेंगे वैसे वैसे हमारा जो resistance है वो बढ़ता जाएगा, यानी कि temperature के साथ साथ में resistance का मान भी बढ़ता जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि कैंडल को हटा देते हैं, तो देखते हो दोस्तों यहाँ पे वो 160 Ω resistance दिखा रहा है। अब थोड़ी देर हमारा जो resistance है वो कांस्टेंट रहेगा, उसके बाद में जो resistance का वैल्यू है वो कम होते जाएगा, यानी कि जैसे जैसे हमारा RTD का temperature कम होते जाएगा वैसे वैसे हमारा जो resistance है वो भी कम होते जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। अब जो हमारा रूम का temperature था वो 30 डिग्री सेल्सियस के लगभग में था, तो हमारा जो मल्टीमीटर है वो भी 110 Ω के लगभग में resistance दिखाने लगेगा, ठीक है, यानी कि नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा। तो दोस्तों I hope कि यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि RTD क्या होती है और इसको हम किस प्रकार से चेक करेंगे। दोस्तों यदि आपने नोटिस कर लिया कि लास्ट वीडियो में मैंने क्या मिस्टेक किया था तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट जरूर कर दीजिएगा। I hope कि दोस्तों यहाँ पे आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।